चुनाव में जातीय समीकरण की बड़ी भूमिका। निषाद समाज ने मांगा था आरक्षण, आरक्षण नहीं तो बीजेपी को वोट नहीं। निषाद समाज की दो टूक के बाद जागी सरकार। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव जीतने के लिए बीजेपी जातिगत समीकरण बैठाने में लगी है। अनुसूचित जाति के आरक्षण की आस लगाए निषाद समाज ने बीजेपी पर दबाव बनाना शुरू कर दिया है। निषाद पार्टी के अध्यक्ष संजय निषाद ने बीजेपी से दो टूक कह दिया है कि निषाद समाज को आरक्षण नहीं तो समर्थन भी नहीं। वहीं सपा प्रमुख अखिलेश यादव से लेकर वीआईपी पार्टी के मुकेश सहनी भी निषाद आरक्षण को लेकर बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है। आपको बता दें कि लखनऊ में रमाबाई पार्क में 17 दिसंबर को निषाद समाज की रैली हुई थी, जिसमें आरक्षण की उम्मीद से हजारों की संख्या में निषाद समाज के लोग आए थे। लेकिन इस रैली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने निषाद आरक्षण की मांग पर कोई जवाब नहीं दिया। इसके चलते नाराज संजय निषाद ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को चिट्ठी लिखकर कहा है कि मेरे कार्यकर्ता मुझ पर भरोसा करके रैली में आए थे। गृह मंत्री अमित शाह को निषाद आरक्षण के मुद्दे पर कुछ न कुछ तो कहना ही चाहिए था। 2022 में बीजेपी को सरकार बनानी है तो निषाद समाज का ख्याल रखना होगा। वहीं मुकेश सहनी भी निषाद आरक्षण को लेकर लगातार बीजेपी पर दबाव बनाए हुए हैं। संजय निषाद की तरफ से दिए गए अल्टीमेटम और रैली में विरोध के बाद यूपी सरकार जाग गई है। यूपी में निषादों के आरक्षण के लिए यूपी सरकार ने तत्काल भारत के महापंजीयक और जनगणना आयुक्त को पत्र लिखा कर उनकी सलाह मांगी। निषाद पार्टी के प्रमुख डॉक्टर संजय निषाद ने मझवार जाति के सभी उपनाम वाले लोगों को भी अनुसूचित जाति का प्रमाण पत्र प्रदान किए जाने की मांग की है। इसके दृष्टिगत राज्य सरकार ने 20 दिसंबर को पत्र भेजकर जनरल रजिस्ट्रार जनरल और जनगणना आयुक्त से तत्काल मार्गदर्शन उपलब्ध कराने का अनुरोध किया है। सरकार की इस पहल को निषादों के हित में बड़ा कदम माना जा रहा है।